नमस्कार श्रोता मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल रश्मि की दुनिया में। आशा करती हूँ आप कुशल होंगे। हम आज पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के निबंध कुटज का साहित्यिक विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। कुटज का प्रारंभ द्विवेदी जी के पर्वतों के सौंदर्य से करते हैं और बताते हैं कि पर्वत शोभा निकेतन होते हैं। पर्वतों में हिमालय तो सबसे सुंदर है ही। कालिदास ने इस हिमालय को देखकर समाधिस्थ महादेव की कल्पना की थी। इसी हिमालय की तलहटी में यह कुटज वृक्ष पाया जाता है। इसके चारों ओर नीरस पहाड़ियाँ हैं। उन्हीं में से एक वृक्ष है जो है कुटज। कुटज वृक्ष रस, उसका अर्थ है जल का स्रोत खोज लेते हैं। इस पर विस्मित होते हुए द्विवेदी जी कुटज के बाह्य रूप रंग का वर्णन करते हैं। इसी में थोड़ा ठहर कर वे एक दार्शनिक प्रश्न का विचार करते हैं कि नाम और रूप का क्या रिश्ता हो सकता है और प्रकारांतर के स्थापित कर देते हैं कि नाम रूपी ही सामाजिक स्वीकृति प्रदान करती है। इसी प्रश्न पर विचार करते करते वे यह जानकारी देते चलते हैं कि कालिदास के मेघदूत में जब रामगिरी पर यक्ष को मेघ की अभ्यर्थना करनी थी, तब वहाँ और कोई पुष्प नहीं था, इसलिए कुटज पुष्पों की अंजलि देकर ही संतोष करना पड़ा। अर्थात यह वृक्ष मेघदूत में कालिदास के काम आए। इस वृक्ष की अवहेलना संस्कृत साहित्य में तो मिलती है। रहीम ने भी इसकी अवहेलना की थी। इसके पश्चात लेखक कुटज का अर्थ करता है। कूट का अर्थ घड़ा होता है। अब यह पेड़ घड़े से कैसे पैदा होगा? फिर वे अपने पाठकों को यह जानकारी भी दे देते हैं कि प्रतापी अगस्त्य मुनि की जो कुटज कहे जाते हैं। फिर इस कूट शब्द से कुटकरिका, कुटहारिका, कुटनी, कुट्टनी आदि शब्दों का महात्म्य बताते चलते हैं। आगे चलकर द्विवेदी जी इस तथ्य की जानकारी भी देते हैं कि कुटज शब्द आर्य जाति का तो नहीं जान पड़ता। इसी प्रक्रिया में वे आस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार की भी चर्चा में पाठक को ले जाते हैं और बताते हैं कि कैसे एशिया और ऑस्ट्रेलिया भूखंड पहले मिले हुए थे, बाद में प्राकृतिक प्रकोप से अलग अलग हो गए। इसी बीच में वे यह भी जानकारी पाठक को देते जाते हैं कि संस्कृत में अनेक भाषाओं का मिश्रण है और यह भी कि भारतीय संस्कृति भी मिश्रित संस्कृति है, शुद्ध आर्य संस्कृति नहीं है। इस विषय पर उन्होंने अशोक के फूल निबंध में विस्तार से लिखा भी है। यहाँ सिर्फ़ प्रासंगिक जानकारी दे दी गई है। इसके बाद द्विवेदी जी कुटज की जीवनी शक्ति का, उसके वैभव का वर्णन करते हैं और समाज, मनुष्य और जीवन पर कई सूत्र वाक्य कहते जाते हैं। अंत में वे इस निष्कर्ष पर निबंध को समाप्त करते हैं कि कुटज अपने मन पर सवारी करता है, मन को अपने पर सवार नहीं होने देता। मनस्वी मित्र, तुम धन्य हो। आगे हम इसके अंतर वस्तु का अध्ययन करेंगे। निबंध में दो तत्व होते हैं, विचार और भाव। इनमें से निबंध में किसी एक तत्व की प्रधानता होती है, परंतु दूसरा तत्व भी होता अवश्य है। कुटज में भाव और विचार दोनों का सामंजस्य है। विचार को अभिव्यक्त करते हुए द्विवेदी जी अपने मन की बातें भी कहते हैं, अपना पक्ष भी रखते हैं। इस तरह निबंध के प्रकरणों में अपनी वैचारिक भावात्मक टिप्पणी भी करते जाते हैं। इसके विचार पक्ष के बारे में हम जानेंगे।
कुटज के आरंभ में द्विवेदी जी हिमालय की सौंदर्य का वर्णन करते हैं। फिर वे कालिदास के कथन को अद्भुत करते हुए कहते हैं कि हिमालय पृथ्वी का मानदंड है। यह मत कालिदास ने कुमार संभवम में अभिव्यक्त किया है। हिमालय का गहरा संबंध भारत के इतिहास और संस्कृति से है। अतः द्विवेदी जी मुक्त भाव से हिमालय संबंध भारत के हिमालय का उल्लेख करते हैं। यहीं पर शिवालिक की पहाड़ियाँ हैं। शिवालिक का अर्थ करते हुए द्विवेदी जी लिखते हैं कि शिवालिक या शिव की जटा जूट का निचला हिस्सा ही तो है। इस पहाड़ी की सूखी, नीरस और कठोर भूमि को देखकर द्विवेदी जी यह कल्पना करते हैं। उनसे भी पहले कालिदास ने भी ऐसी कल्पना की थी। यहाँ पर द्विवेदी जी तथ्यात्मक विवरण प्रदान प्रधान पंक्तियाँ भी लिखते हैं। यदि हिमालय समाधिस्थ महादेव की प्रतिमा है, जैसा कालिदास ने लिखा है तो उसी समाधिस्थ महादेव के अलग चाल के निचले हिस्से का प्रतिनिधित्व यह गिरी श्रृंखला कर रही होगी। कहीं कहीं अज्ञात नाम, गोत्र, झाड़, झखाड़ और बेहया से पेड़ खड़े दिख अवश्य जाते हैं, पर और कोई हरियाली नहीं। यह वह स्थान है जहाँ इतना सूखा है कि दुब भी सूख गई है। इतने सूखे में पानी कहाँ से आता है? यहाँ पर जो यह ठिंगना सा पेड़ दिखाई दे रहा है, यही तो कुटज है। भूख प्यास की चोट से और गर्मी से बेहाल होते हुए भी ये पेड़ जी रहे हैं। न केवल जी रहे हैं, वरन आनंद मग्न है। इस विवरण के बाद द्विवेदी जी भावुकता सक्रिय हो, होती है और फिर उनके मन में विचार आता है, जो पेड़ इतने अभाव में भी खुश हैं, क्या वे बेहया हैं या मौला? दोनों विपरीतार्थक शब्द हैं। इन वृक्षों के लिए आप किसी भी शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ द्विवेदी जी कुटज में छिट छिटक कर मानव जीवन पर आ जाते हैं और टिप्पणी करते हैं कि जो लोग बेहया दिखते हैं, दरअसल वे बेहया होते नहीं, उनके भीतर भी रस का कोई स्रोत होता है। हया का संबंध तो दूसरे से होता है और ये तो दूसरे की सत्ता को मानते ही नहीं, उसे चुनौती देते हैं और मस्त रहते हैं। उन्हें हम बेहया कैसे कहें? उन्हें मस्त मौला भी तो कह सकते हैं। यहाँ द्विवेदी जी उन मनुष्यों पर टिप्पणी करते हैं जो बिना किसी को ठीक से जाने किसी पर झट से मूल्य निर्णय दे देते हैं। वह मूल्य निर्णय ठीक नहीं है। जरा फुर्सत से उनकी जीवन गाथा को जानकर समझ बूझकर टिप्पणी करना चाहिए, ऐसा द्विवेदी जी कहते नहीं, ऐसा उनके कथन से संकेतित हो जाता है। वैसे भी द्विवेदी जी कुछ भी कहने से बचते हैं, उन्हें अपने नायक कुटज का पक्ष रखना है, लेकिन उस नायक पर अनुचित टिप्पणी करने वालों पर कोई टिप्पणी नहीं करनी है। इसके बाद द्विवेदी जी एक दार्शनिक सा वक्तव्य देकर इस प्रकरण को बंद करते हैं। कभी कभी जो लोग ऊपर से बेहया दिखते हैं, उनकी जड़ें काफ़ी गहरे बैठी रहती है। ये भी पाषाण की छाती फाड़कर न जाने किस अतर गह्वर से अपना भोग्य खींच लाते हैं। बाहर से इस सूखी धरती पर यह कुटज हरा भरा कैसे है? इस सूखी पथरीली ज़मीन में पानी कहीं दिखाई नहीं देती है। कुटज के इस प्रस्तुत विधान का अप्रस्तुत मनुष्य है। यह एक घास की तरह का मनुष्य है, जिसे दुनिया बेहया कहती है। ऐसे कुछ लोगों को भी कहीं न कहीं से सामाजिक स्वीकृति मिलती है। उसके जीवन में भी कुछ चीज़ें होगी जो उसके लिए खाद पानी का काम करती होंगी। वह क्या है? इस प्रश्न को द्विवेदी जी अनुत्तरित छोड़ देते हैं। सामान्यतः लोग इस प्रश्न का उत्तर नहीं जान पाते। वे स्वयं भी अपना सच कहाँ अभिव्यक्त कर पाते हैं।
जहाँ पर यह कुटज है, वहाँ एक अकेला नहीं है और भी कई पेड़ हैं जिन्हें लेखक नहीं जानता, उनके सील को नहीं जानता। इन्हीं पेड़ों के बीच फूलों से लदा हुआ यह अलमस्त पेड़ है कुटज। यह उजाड़ का साथी है। यह कोई फलदार पेड़ नहीं है। ऐसी जगहों में सिर्फ़ झाड़ झंझाड़ है, पर यह पेड़ आत्मीयता से भरा, भर देता है। यह आत्मीयता लेखक में भी आ गई है। जब पहली बार यह वृक्ष दिखा तो लेखक को मन नाम नहीं सूझा। फिर एकाएक मन में कौंधा कि यह तो कुटज है। संस्कृत साहित्य का बहुत परिचित किंतु कवियों द्वारा अवमानित यह छोटा सा शानदार वृक्ष कुटज है। द्विवेदी जी की इस असमंजस स्थिति का वर्णन करते हैं, जिसमें पहचान तो चाहता हूँ, परंतु नाम याद नहीं आ रहा कि मानसिकता होती है। इसके बाद वे इस दार्शनिक विवाद का संकेत करके आगे बढ़ जाते हैं कि नाम बड़ा या रूप, पद प्रमुख है या पदार्थ। इस विवाद का समाहार करते हुए वे कहते हैं कि नाम इसलिए बड़ा नहीं है कि वह नाम है। नाम को सामाजिक स्वीकृति मिलती है। नाम से हम उस व्यक्ति या वस्तु को पहचानते हैं, इसलिए नाम महत्वपूर्ण है। इसीलिए विद्वान भी इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि नाम और रूप को के सामंजस्य से हमें ज्ञान मिलता है। हम वस्तुओं या व्यक्तियों को उनके नाम से पहचानते हैं। आगे चलकर द्विवेदी जी थोड़ा परिहास में चले जाते हैं और कई तरह के सौंदर्य सूचक या पौरुष व्यंजक नामों का उल्लेख करते हुए इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि रूप व्यक्ति सत्य है। रूप व्यक्ति सत्य है, नाम समाज सत्य। समाज जिसको कुटज कहता है वह कुटज है, वह रजनीगंधा नहीं है।
दोनों का रूप अलग अलग है, इसीलिए उनका नाम भी अलग है। इसे अपने ढंग से वे गिरिकूट बिहारी भी कहते हैं। इससे पाठक को एहसास होता है कि द्विवेदी जी का संस्कृत साहित्य से कितना गहरा परिचय है। वे कहते हैं कि कुटज संस्कृत साहित्य का बहुत परिचित शानदार वृक्ष है। हालाँकि यह कवियों द्वारा अवमानित है, इसकी प्रशंसा में नहीं लिखा गया है। आगे वे अपने प्रिय कवि कालिदास का उल्लेख करते हैं। कालिदास ने मेघदूत में इसका वर्णन किया है। यक्ष का दूत बनकर मेघ जब रामगिरी पर्वत पर पहुँचता है, तब मेघ की अभ्यर्थना देने के लिए यक्ष को कुटज के पुष्पों की अंजलि देकर ही संतोष करना पड़ा। यहाँ और कोई पुष्प उपलब्ध नहीं था तो यह गाढ़े का साथी ही तो हुआ। उस समय यक्ष के काम आया। जो पुष्प कालिदास के काम आया, उसको ज़्यादा इज़्ज़त मिलनी चाहिए थी, परंतु नहीं मिली। इसी प्रकरण में द्विवेदी जी ने रहीम के एक दोहे को भी उद्धृत किया, जिसमें कुटज के प्रति वही अवमानना का भाव था। यह अवमानना तो रहीम को भी झेलनी पड़ी थी। रहीम का कुटज पर आरोप था कि कुटज से छाया नहीं मिलती। द्विवेदी जी इस बिंदु पर टिप्पणी करते हैं कि छाया न सही, फूल तो मिलते हैं। कुटज का अर्थ करते हुए कहते हैं कि कुट घड़े की को कहते हैं और घर को भी घर में काम करने वाले दासी कुटकारिका और कुटहारिका कही जाती है। अब कुटज घड़े में तो पैदा नहीं होगा। इतने सारे संदर्भों के बीच द्विवेदी जी इस प्रश्न पर विचार करते हैं कि कुटज आया कहाँ से? यह पेड़ और इस पेड़ का नाम कहाँ से आया? फिर द्विवेदी जी संदेह प्रकट करते हुए कहते हैं कि यह आर्य भाषाओं का शब्द नहीं है। इसके बाद भाषा वैज्ञानिक सिल्वा लेवी को स्मरण करते हैं। उनका मत है कि संस्कृत भाषा में फूलों, वृक्षों और खेती बागवानी के अधिकांश शब्द आग्नेय भाषा परिवार के हैं। फिर वे एक भौगोलिक इतिहास की जानकारी देते हैं कि किसी समय ऑस्ट्रेलिया और एशिया महाद्वीप मिले हुए थे। फिर कुछ भयंकर प्राकृतिक विस्फोट हुआ और दोनों महाद्वीप अलग अलग हो गए। इस कारण ऑस्ट्रेलिया के सुदूर जंगलों में बसी हुई जातियों की भाषा एशिया की भाषा से मिलती जुलती है। इसीलिए भारतीय भाषाओं का ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार भी है। फिर द्विवेदी जी अपनी पुरानी स्थापना को दोहराते हैं कि संस्कृत भाषा में अनेक बाहरी शब्द आ गए हैं, जो अब भारतीय संस्कृति के अविच्छेद अंग बन गए हैं। कमल, कुड़मल, कंबू, तांबुल आदि। जब इतने सारे शब्द आ गए हैं तो कुटज भी तो आ सकता है। निबंध में द्विवेदी जी ने कुटज की अपराजय जीवनी शक्ति की प्रशंसा करते हुए स्पष्ट करते हैं कि यह जीवनी शक्ति नाम और रूप दोनों में है। बरसों से कुटज शब्द बना हुआ है, उसका नाम परिवर्तित नहीं हुआ है, रूप भी बना हुआ है, मुरझाकर खत्म नहीं हुआ है। वैसे द्विवेदी जी मानते हैं कि संस्कृत के शब्द स्थिर मान है, विकसित होते रहते हैं, बदलते रहते हैं। इस सब के बीच कुटज यथारूप में बना हुआ है। यह बड़ी बात है। सूखी, नीरस और कठोर भूमि पर वह स्थित है। आगे द्विवेदी जी अपने विषय का विस्तार करते हुए कहते हैं कि जीवन भी एक कला है, कला ही नहीं तपस्या है। उनका मत है कि जिंदा रहना बहुत बड़ी बात है। मनुष्य की जिजीविषा बड़ी चीज है और यह जिजीविषा कुटज में दिखाई देती है। यहाँ वे याज्ञवल्क्य का उदाहरण देते हैं। वे कहते हैं कि सब कुछ स्वार्थ के लिए है, तब क्या संसार में प्रेम का, सेवा का, देशभक्ति का कोई मूल्य नहीं है? वे हॉब्स और हेल्वेशियस का मत भी सामने रखते हैं। पूरी बहस के बाद वे पुनः इस निष्कर्ष पर पहुँच जाते हैं कि स्वार्थ से बड़ी कोई चीज है, परंतु वह क्या है, इस प्रश्न को भी वे अनुत्तरित छोड़ देते हैं। अशोक के फूल निबंध में अभिव्यक्त विचारों को आगे बढ़ाते हुए आचार्य द्विवेदी जी कहते हैं, सिर्फ़ स्वार्थ के लिए जीना खंडित सत्य है, परंतु सिर्फ़ जीना नहीं, गरिमा के साथ जीना बड़ी बात है। भले ही कुटज नीति धर्म की बातें नहीं करता, परंतु किसी का चापलूसी भी नहीं करता। अपनी उन्नति के लिए नीलम रत्न धारण नहीं करता। इसका हृदय कितना विशाल है। वह सुख से, दुख से, प्रिय से, अप्रिय से किसी से विचलित नहीं होता। द्विवेदी जी सोचते हैं कि उसे यह दृष्टि कहाँ से मिली? अपनी समझ को सूत्रबद्ध करते हुए वे लिखते हैं कि जो समझता है वह दूसरों को उपकार कर रहा है, वह अबोध है। जो समझता है कि दूसरे उसका अपकार कर रहे हैं, वह भी बुद्धिहीन है। कौन किसका है? केवल जी रहा है, मनुष्य जी रहा है, अपनी इच्छा से नहीं। इतिहास विधाता की योजना के अनुसार अपने आपको इतिहास की विधाता के भरोसे छोड़ देना यह बड़ी बात है। कुटज यही तो कर रहा है। सुख और दुख पहुँचाने का अभिमान ही गलत है। फिर वे आगे कहते हैं, असल में सुख या दुख तो कुछ होता ही नहीं, यह तो मन का विकल्प है। हम मानते हैं तो सुख है, न मानते हैं तो दुख। इसलिए सुखी वह है जिसने अपने मन को अपने नियंत्रण में कर लिया हो। वह अपने मन को कह देता है कि सुखी रह, मन उसका कहना मान लेता है और वह सुखी हो जाता है। जिसका अपना मन ही अपने वश में नहीं, दूसरों के वश में है, उसे कोई भी दूसरा व्यक्ति कभी भी दुखी कर सकता है। यदि हम दूसरे के बस में रहते हैं तो तभी दूसरों की जी हजूरी करते हैं, चापलूसी करते हैं, किसी के साथ कुछ मांगते हैं, अन्यथा हमें किसी से क्या चाहिए और क्यों चाहिए। उनका मानना है कि दूसरों को फंसाने के लिए जो जाल बिछाता है वह न तो स्वयं सुखी है, न दूसरों को सुख पहुँचा सकता है। कुटज इन सब मिथ्याचारों से मुक्त है, इसलिए वह वशी है।
उसके अपने मन को वंश वश में कर सकता है। कुटज अपने मन पर सवारी करता है, इसलिए इतने कष्टों में और अभावों हो अभावों के बावजूद वह मुस्कुरा रहा है, वह मुरझाया हुआ नहीं है। कुटज के इस गुण का कारण द्विवेदी जी इस निबंध के समापन में कहते हैं कि मनस्वी मित्र तुम धन्य हो, और यही इस निबंध का सार तत्व है। इसी के साथ ही मेरा आज का ये वाचन समाप्त होता है। धन्यवाद श्रोता मित्रों।